आज मैं आपके लिए लाई हूँ मकर संक्रांति स्पेशल तिल गुड़ के लड्डू। लड्डू बनाने इतने आसान है फ्रेंड्स कि आप इन्हें बना के तैयार करेंगे सिर्फ पाँच मिनट में। सॉफ्ट इतने बनेंगे कि खाते ही मुँह में घुल जाएँ। हेलो फ्रेंड्स, Om Shri Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ट्राई ज़रूर कीजिएगा, रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक कप व्हाइट तिल। एक तो जो तिल होते हैं बहुत ही व्हाइट आते हैं, एक मीडियम व्हाइट आते हैं और एक ब्लैक तिल आते हैं। तीन तरह के तिल आते हैं, कोई सा भी तिल यहाँ पे ले सकते हैं जो आपको पसंद हो। अब हम क्या करेंगे, तिल को रोस्ट करेंगे। तो गैस में रखेंगे पैन, गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। तिल को ऐड करेंगे, लगातार तिल को स्टेर करते हुए यहाँ पे जब तक हम रोस्ट करेंगे तिल को, जब तक कि तिल से हल्की हल्की सी चटकने की आवाज़ ना आने लगे। तो यहाँ पे जो तिल है ना, हल्के हल्के से चटकने की आवाज़ आने लगी है, यानी कि तिल रोस्ट हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और तिल को हम थाली में ट्रांसफ़र करेंगे। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, तिल को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे, तो तिल को साइड में रखेंगे। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है थाली, बड़ा वाला ग्रेटर, और यहाँ पे लेंगे गुड़। तो गुड़ को हम यहाँ पे ग्रेट करेंगे, जो बड़े होल्स होते हैं ना बड़े वाले ग्रेटर के, उस साइड से ग्रेट कर लेंगे। अब यहाँ पे आप गुड़ को चाहें तो कूट के ले सकते हैं खलबट्टे में, या तो आपके पास गुड़ का पाउडर अवेलेबल है वो ले सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। तो यहाँ पे गुड़ को मैंने ग्रेट कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, जितना हमने तिल लिया है ना उतना ही यहाँ पे हम माप के गुड़ लेंगे। तो यहाँ पे वही कप हमने ले लिया है जिससे हमने तिल माप के लिया है ना, बस वही कप यहाँ पे लेंगे और गुड़ इसमें अच्छे से ले लेंगे भर के। जितना तिल लिया था हमने बस सेम क्वांटिटी में हमें उतना लेना। आप चाहें तो थोड़ा सा कम भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं सेम क्वांटिटी में ले रही हूँ। अब यहाँ पे लेंगे बड़ा वाला मिक्सर जार और इसमें ऐड करेंगे तिल को। लेकिन ध्यान दीजिएगा तिल पूरी तरह से ठंडे होने चाहिए। अगर गरम-गरम रहेंगे ना तो ऑयल रिलीज कर देंगे जब आप तिल को ग्राइंड करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, जार का ढक्कन बंद करेंगे, तिल को ग्राइंड करेंगे। लेकिन तिल को हमें बहुत ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, थोड़ा सा मिक्सर जार चलाएंगे, रोकेंगे, ऐसा करते हुए बिल्कुल ये देखिए हल्के से दरदरे से ग्राइंड करना है। बस कुछ सेकंडों में ही आपके तिल इस तरह ग्राइंड हो जाएंगे, बिल्कुल ज़्यादा नहीं टाइम लगेगा। अब इनमें हम ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच घी, इसी के साथ ऐड करेंगे बढ़िया सा फ्लेवर के लिए एक तिहाई छोटी चम्मच इलायची पाउडर। अब इसी स्टेज में हम गुड़ ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे आपको गुड़ गीला लग रहा होगा ना, लेकिन बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस यहाँ पे हमें ऐसे चलाना है मिक्सर जार को कि जो गुड़ है ना अच्छे से मिक्स हो जाए, बहुत ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है। ये देखिए इस तरह, तो बिल्कुल गीला नहीं लग रहा है ना, ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब हम क्या करेंगे, थाली में ट्रांसफ़र करेंगे।
तो ये लीजिए, यहाँ पे मिक्स को मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। आप देख सकते हैं कि जो लड्डू का मिक्स है कितना परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। अब हम क्या करेंगे, लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हाथों में घी लगा लेंगे। इससे क्या होगा कि जब हम लड्डू बनाएंगे ना तो हाथों में मिक्स चिपकेगा नहीं। अब आपको जिस साइज़ के लड्डू बनाने हैं, छोटे साइज़ के, बड़े साइज़ के, आप उतना मिक्स ले लीजिए और हल्के हाथों से दबाते हुए आप लड्डू इस तरह गोल गोल बना के तैयार कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट लड्डू बने हैं ना। दूसरा भी तरीका हम आपको बताते हैं, इस तरह मिक्स लीजिए, हल्के हाथों से दबाइए और दोनों हाथों में इस तरह हथेली में रख के गोल गोल करके भी आप लड्डू बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको दो तरीके बताए हैं, आपको जो भी तरीका इजी लगे आप उसमें लड्डू बना सकते हैं। तो यहाँ पे सभी लड्डू हमारे बन के तैयार हैं। तो है ना कितना आसान लड्डू बनाना, और सॉफ्ट तो इतने बनेंगे कि अगर आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं ना, उनको दांत नहीं है, तिल के लड्डू नहीं खा पाते हैं, छोटे बच्चे हैं, तो बहुत ही आसान तरीके से इन तिल गुड़ के लड्डुओं को वो खा पाएंगे। आपने देखा ना कि जैसे मैंने एक लड्डू तोड़ा कितना सॉफ्ट और इजी तरीके से टूट जाते हैं। सुपर टेस्टी सुपर सॉफ्ट लड्डू बनके तैयार हैं। इन लड्डुओं की खास बात क्या है कि आप इनको स्टोर करके रख सकते हैं और एक महीने के लिए इंजॉय कर सकते हैं। तो इस मकर संक्रांति आप लड्डू बनाइए और फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye.